नमस्कार, आदाब व सत श्री अकाल। और मैं हूं सुलिंदर परिहार। आप जुड़ चुके हैं NH1 News के साथ। तो अभी की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि बीजेपी एक दो जगह से जीत चुकी है। अ, अभी पूरे डोडा के अंदर जो है काउंटिंग अभी भी चल रही है, फिफ्थ सिक्स्थ रैंक अभी राउंड चल रहा है। तो अभी हम हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे साथी हैं, क्योंकि हमारे साथ में ही थे, यहाँ के जर्नलिस्ट है, सिटी सिटीज़न जर्नलिस्ट हैं, हमारे साथ में बात करने के लिए मोहम्मद सूफ़ी सर। तो आदिल सूफ़ी सर, इनसे बात करेंगे हम। सर मुझे ये बताइए कि कहाँ कहाँ से अभी जीत हासिल हुई है बीजेपी को?
देखिए, बीजेपी जो है वो अभी तक डिक्लेयर हो चुका है दो जगह से। एक तो Chirala से वो जो है जीत चुके हैं और एक सीट जो है उनकी Thathri से डिक्लेयर हो चुकी है कि वो जीत गए हैं। उसके अलावा घट एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहाँ पे इलेक्टोरल वोट जो है वो ज़्यादा कांग्रेस का है, तो कांग्रेस जो है वहाँ से I think कि वो वहाँ से जीत जाएंगे। अभी डिक्लेयर तो हुआ नहीं है, लेकिन that is going to happen.
Sir, मैं आपसे एक चीज़ जानने की कोशिश करूंगा। जैसे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने परसों नोटिफिकेशन निकाली थी कि इंटरनेट सर्विसेज जो है डोडा के अंदर बंद रहेंगे, फिर कल न्यू नोटिफिकेशन निकाली कि अब चालू रहेंगे, तो ये ये क्यों उन्होंने पहले रखा था बंद और बाद में फिर उन्होंने चालू किया?
देखिए, अकॉर्डिंग टू डीसी डोडा वो जो है सोच रहे थे कि मतलब किस तरह से चलें किस तरह से नहीं। उन्होंने अपने एक ऑर्डर में एसएसपी को डायरेक्ट किया था कि वो इशू जो है वो टेकअप करें with relevant authorities and they do it, मतलब इंटरनेट को स्नैप कर दें ऑन this day. लेकिन मेरे हिसाब से शायद पब्लिक जो है एक डिससेटिस्फैक्शन जो है उसमें फैक्टर प्ले इन किया, तो उसकी वजह से शायद ये डिसीजन जो है उसे रिवर्स कर दिया गया। इंटरनेट अगर आज की डेट में बंद रहा होता तो लोग शायद सड़कों पे होते, वो शायद इस टाइम पे सड़कों पे खड़े होके मतलब इंटरनेट की के ना होने की वजह से राइट, वो पता नहीं रहता कि हो क्या रहा है क्या नहीं हो रहा है।
क्योंकि शंका भी रहती है उन तरीके से।
तो इस टाइम एक मीडिया गैलेक्सी जो है दोनों जगहों पे दोनों काउंटिंग सेंटर्स में खड़ी की गई है और वो इस टाइम पे एक स्मूथली थोड़ा सा मतलब सिस्टम चल रहा है।
तो मुझे सर ये बताएं कि फैक्ट फ्लाई क्या कहता है, आप फैक्ट फ्लाई के फाउंडर हैं, तो फैक्ट फ्लाई क्या कहता है, अभी क्या एनालिसिस है कि कहाँ कहाँ से बीजेपी ज़्यादा मात्रा में जीत के आएगी या एनसी या कांग्रेस?
देखिए, अभी तो कुछ कहा नहीं जा सकता, रिजल्ट्स का वेट करना पड़ेगा, बैलेट्स जो होते हैं उनके आने का वेट करना पड़ेगा। लोगों ने जिसे मैंडेट दिया होगा वो जीतेगा। फिलहाल जो यहाँ सबसे टफ फाइट्स जो हैं वो दो साइट्स पे चल रही हैं, दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में चल रही है। एक है आपकी मरमत और एक है आपकी गुन्ना। ये दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बीजेपी के एक्स एमओएस और एमएलए जो रह चुके हैं शक्तिराज परिहार, वो इन दोनों सीट से जो है इलेक्शन लड़ रहे हैं। और गुन्ना में और मरमत दोनों एरियाज़ में एक पीपल्स अलायंस देखा गया है। पीएजीडी जो स्टेट में देखा जा रहा है वो खाली इन दो सीट्स पे देखा गया है। रिवेंज पॉलिटिक्स कहिए कुछ भी कहिए, लेकिन ये दो चीज़ें जो हैं दोनों जगह से पीपल्स अलायंस है। तो आ, गुन्ना से एनसी की तरफ से आसिम हाशमी जो है वो कंटेस्ट कर रहे हैं अगेंस्ट शक्ति परिहार। तो he is a new new entrant, first time entrant in politics. So Let's see what happens. Marmat में मुश्ताक साहब जो हैं वो लड़ रहे हैं कांग्रेस की तरफ से, वहाँ एनसी का कोई कैंडिडेट नहीं खड़ा किया गया। तो दोनों जगहें जो है बहुत इंटरेस्टिंग रहेंगी देखने के लिए कि मतलब किस किस तरह से। इस टाइम पे हमारे पास जो लेटेस्ट अपडेट्स आ रही हैं वो ये हैं कि बारह सौ अठानवे वोट से एनसी जो है वो लीड ले रही है बीजेपी के ऊपर गुन्ना में। आ, लेकिन मरमत में जो लास्ट अपडेट आई थी उसमें सिर्फ ग्यारह वोट्स का वहाँ नेक टू नेक चल रहा है। तो let's see क्या होता है, देखिए।
शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you so much.
तो ये थे आदिल सूफ़ी सर जो सिटी जर्नलिस्ट हैं यहाँ के, इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी हमें। तो आप यूं ही जुड़े रहे NH1 News के साथ। आगे हम बात करवाएंगे आगे कौन सी, जो, क्योंकि अभी कुछ ही देर में जो आगे, आगे की कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं वहाँ पे भी रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा, तो हम आपसे फिर से जुड़ेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। मैं सुलिंदर परिहार, डोडा।